सुरत देवन की राच्छेहित सर्बलोह अवतार पार्य उतारन प्रिथ में प्रगटी असुर सिंगार अकाल पुर्ख की रच्छा हमनें सर्बलोह अवतार अवता अवतार वाहे गुरु साहिब जी तुम भगवत आत्मा रामं तुमेव सर्ब ब्याप कहा तुम भगवत ओंकार सब्द ब्रह्मस्च तुम भगवत आत्मा रामं तुमेव सर्ब ब्याप कहा वाहि गुरु जी का खाल साब वाहि गुरु जी की फती सच्च बादशा तांतान सद्गुरु गुरु गोविंद सिंग जी महराज तिना दी महान कृपा दिनाल गुर चरना वेच बैठन दा सुपागी समा परापत हो रिया है सच्च बादशा जी दी पावन कृपा दिनाल चल रही गुर्मत वद्याले कैरों विखी इस सर्बलो प्रकाश ग्रांस दी कथा रिकार्ड हो रही है अति महान मा पुर्ख भाबा ठाकुर सिंग जी कृपा करके दया करके मेरा वरसा करके एक असा आप करवा रही हन मंदिया मिरतिया नो एकागर चित करिये उचारन करिये सत नाम शिरिवाहे गुरू साहिज जी माराज कलगितार जी सर्बलो कबच उचार दे पहेने ए गुरू खालसा जी इत्रह पाहत दा तीजी पाहत दा सलोक परारंब होया है इत्य होना पहले सलोकां दे नालो थोड़ा जा फर्क पाहकी ते तीजे तरीके नाल मारा सहब जी सर्बलो कबच उचारन करनगे प्यार दे नाल सर्वन करो जी माराज कलगितार जी कहन देने तुसीं पगवान हो ते सार्यां दे विच आये होए राम सरूप हो आत मैंने आये होए मा मैंने सार्यां विच आये होए आप जी राम सरूप हो आप जी हरे एक थाँ वेच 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 को सारिय थामां ते आप जी समाई हुई हो तुम भगवत ओंकार सब्द ब्रहम अस्च हां तुसी पगवान हो ते ओंकार शब्द उचार करकी संसार दी रचिना करन वाले ते फिर संसार दे वेच व्यापक होने करकी ते आप जी ब्रहम सरूप हो ब्रहम्दा अर्थ न्दाए व्यापक ते ओवंकार तो वाई गुरु अकाल पुर्ख ने सारी स्रिष्टी रची है ते फिर स्रिष्टी देवेच वाई गुरु अकाल पुर्ख परमीशिर व्यापकों के बैठा है सुमाराज कलगीतार जी कहन दे तुसी ऐसे पगवान हो जो वंकार तो सारी स्रिष्टी नो पैदा करनवाले हो ते च ब्रहम्दा च मैने अते ब्रहम्दा के ये व्यापकों के सारी स्रिष्टी दे वेच बैठे हो तासमई सिरी सर्ब लोह ए नमहा हमाराज कलगीतार जी कहन दे एसलई तिस पगवान दे इस शिरोमनी सर्ब लोह पगवान देता हैं मैं नमह नमशकार करदा हैं एदार्थ देता हैं सर्ब लोह ए कठाई है और बोलना सर्ब लोह है नहीं है सर्बलोह ए इस तरीके नाल बुलना है पाठ कठाई है ते अर्था देताईं ते तिस सर्बलो पगवान के लिए मैं सर्बलो पगवान देताईं नमह नमशकार करता है तुम भगवत जगत कारन जगत बीरयस्च हाँ तुसी पगवान हो जगत दा कारन हो सारी जगत नो परगट कारन वाले हो ते जगत दा बीरह च जगत बीरह च च मैंने अते आप जी जगत दे बीरी जो हो आप जी तो इहीं सारा संसार परगट हुया है हाँ तुम एव एव इस्तरी के दिनाल उसी जगद दा अदार हो जान जो जगद दा आसरा माया है जगद दा आसरा पांच तात ने पंजा तता दो इस संसार बने आए मारा इकंद पांच तात ते तन रचेयो जानो चत्र सुजान जेहते उपजयो नान का लेनता है मैं मान जो जगद दा अदार पांच तात ने उना पंजा ततांदेवी सू वेचे तुसी वराज मान हो तुम एव एव मैंने इस्तरा जा एवदार से निश्चे करके भी होंदा है तुसी इस्तरा निश्चे करके जो जगद दा अदार पांच तात ने उना पंजा ततांदे वेच वीत वाड़ी ही चेतन सता बोल दी पहिया शुबाइमान है तुमेव सर्बपूत रमंत द्रिष्टत्वा हाँ तु आनू सारे ही तत रमंत मैंने जोंदे याण जा तुसी सारे ततांदे वेच द्रिष्टत्वा मैंने द्रिष्टा बानके रमंत मैंने रमे वेच एक गुरु खालसा जी द्रिश्य हुंदा है तो एक द्रिश्टा हुंदा है द्रिश्य उन्हों कहन देने जड़ी चीज़ दिखाई दिन दी है तो द्रिश्टत्वा उन्हों जा द्रिश्टा उन्हों कहन देने जड़ी चीज़ देख दी है कुसी सार्यां तत्तां दे वेचे रमंत रमे वहे हो ते द्रिश्टा रूपो करके द्रिश्य रूपी संसार नो आप जी देख दे पहे हो माराज कल की दार जी कहन दे प्यारे पाई दया सिंग जी तेस पगवान के लिए तेस श्री सर्बलो पगवान दे चरना दे उपर मैं नमशकार करदा है जो सार नो प्रकाश दिन्दा प्याँ है तुम भगवत अर्थ तारं काम मुक्ष दातारं माराज कल की दार जी कहन दे प्यारे प्याँ दे प्याँ है के सर्बलो पगवान तुसी ऐसे पगवत पगवान हो जो चारे पदार्थ भगश दे हो तरमा अर्थ काम ते मुक्ष ये चार पदार्थ ने हर एक मन्दा चौंदा आए पि मैं तर्मी होँआ फिर गुरु खालसा जी तर्मी बंदा भी चहुदा आए पि मेरे कोल पैसे ओन हर एक बंदा केंदा आए मेरे मंदियां कामना पूरियां ओन ते अंतनु जदो मैं मरा मैं मोक्षनु प्राबत हुआ के चार मंगां हर एक बंदे दियाने पामें कोई पुनी आत्मा एं तर्म में देन वाले वो ते काम-काम नमानु में पूरयां कारण वाले ते अखीर नु भोक्ष प्रादान कारण तारंग दाति हूँ तुमय इस्ट देवड़् प हाँ तुसी इस तरह कलगी तार जी कहन दे पि मेरे इश्ट देवो ते देव अदिप अध जो देवतियां दा पती इंदर है उस इंदर देवी तुसी इश्ट देवो इस तरीके नालवी अर्थ समझेना बीर जिनाद केंदा ये तुम एव तुसी इस तरा जो देवतियां दा अदिप इंदर है उस इंदर देवी इष्ट देव हो, इंदर भी त्वाटे चरना दा पहुरा है, सारे देवते जिन्नी पूझ्दे ने, उभी त्वाटे चरना नो जा करके पूझ्दा है तुम भगवत काल मल हारनंग नित्यंग उसी ऐसे पगवान हो जो पापा नो हारनंग मैंने खत्म करनवा ले यो नित्यंग ये सदा ही हो ये नीपी काल है गेसी अज नहीं हो तिना कालां दे विच आप जी नित्य शुरूप हो हाँ बीर जिनाद केंदा आए तेस पगवान के लिए तेस शिरूमनी सर्बलो पगवान के लिए सर्बलो पगवान दे एक ये देता ही मैं नमह मत्था ठीक दा हाँ तुम भगवत संख चक्र गदा पदम तारी महराज करगी तार जी बीर जिनाद मुख वेच राखके गेंदेने तुसी ऐसे पगवान हो हाथ वेच संख चक्र गदा दे पदम के ये कवर दे भुलनू तारी के ये तारन कीता ही तुम एव असर संखार नहा हाँ तुम एव मैंने निश्चे करके जुद दे मदान वेच दंतानों संखारन वाले हो तुम भगवत बाल बलात कर्मं चैव हाँ तुसी पगवान हो बली तो बली कर्म कर दे हो जो मैंने आते एव निश्चे करके बली तो बली काम कर दे हो संसार दे विच जड़ा काम करना बहुता उखा होई न ओ बली तो बली काम तुसी कर दे हो बल बलाद करमग, बल तो ज्यादा बल लगा करकि जिड़ा काम कीता जावे, अपनी हैसियत तो बद के जिड़ा काम करना है न, उन बल बलाद करमग कहन देदे, जिड़े बली तो बली कामने, उस संसार दे वेच तुसी कर दे हो. माराज कल की तार जी कहन दे पि तेस पगवान के लिए तेस शिरोमनी सर्बलो पगवान दे चरना दे उपर नमा मथट इक दा तुम भगवत दारिद्र दुष्ट सर्बारिष्ट पर सांत करता हां तुसे ऐसे पगवान हो संसार दे उपर दुष्टां देता हैं दलिद्र देता हैं ते सर्बास्ट सर्ब अरिष्ट सर्ब मैने सारे अरिष्ट मैने बड़े बड़े वहरियान हो ते प्रवशेश करके शा दोष्ट ने उनानु में खत्म कर देयो जडी तूदे पागयताँ दे नाम दे बड़े बड़े वैरी ने उना अ सारी वैरिया नुमीा आप शाँद कर देयो आप खत्म कर देयो तुम एव अतुल प्राक्रम है, हाँ तु आडे वेच अतुल बाल है, प्राक्रम मैंने उन्दा बाल, अतुल या मैंने उन्दा जिन्नु तुल या न जा सके, एव निश्चे करके तु आडे वेच अतुल बाल है, तुम बगवत बाल तरमेन हां तुसी ऐसे पगवानो बाल तरमेन तो आटे सारे तरम बाल दे जुगत है क्योंकि गुरु खाल साजी अपन तर्म कर्ब कमावणे हैं पर आपने तर्म कर्बाल दे जुगत नहीं हुंदे गर्मियां दे वेच गर्मी लगी थी अमरत वेले उठके ना लिया शिनान कर लिया स्याल आगया थी ठंड दे डर्दें और रियाई को टली जिड़ा अपना शिनान करन दा तर्म करम है वो गर्मियां वेच दे निव गया पर स्याल वेच निव आई नी क्योंकि अपना इड़ा तर्म करम है वो बल्दी सहथ नहीं है वो बल सुरूप नहीं है बल्दी जुगत नहीं है वे गुरू अकाल पुर्ख प्रमेशर दा जिनामी तर्म करम है वो बल्दी जुगत है जे गुरू खाल साजी उन्हें किसे नू पाना मनवना है वो मना ले दा है उन्हें अपणा कम करदेना है पशला tienen लाधे नालवी मना ले दा है इसलिए जिन्ने Xu जिन्हे तर्यमने उत्पट्री करने पालना करने लेता करने यह सारे ही बंदे जुकतने तर्मे शिट ने पालदे सहत जहां जिते तरमेन शब्दावी न उते एंदार सदाई जुकत जिनने में तवाड़े तर्मकर्मने और बालदे एंद के जुकतान तुसी ऐसे पगवान हो हां तेस पगवान दे ताहीं तेस पगवान सर्बलो पगवान दे चरना दे नमह नमशकार मथटीक दा हां महराज कलगी तार जी केंदे ने तुम एव तुम तुसी एव निश्चे करके जनक पिता रूपवी हो ते जननी माता रूपवी हो च अते सुहिर्द मैने जड़ा हिर्दियों चावे मित्तर उन्हों कहन दे सुहिर्द मित्तर ते बांददार सुन्दाए सबंदी अर्थ जिनों करनाएं तमेव जनक च जननी च सुहिर्द च बंदू च च मैने आते इस तरीके नाल संस्क्रित अर्थ हुँदे ने तुसी सुहिर्द कहिए हिर्दियों चाउन वाले मित्र भी हो ते बंदू भी हो बंदू कहांदे सुबंदी नो खाल सा मेरो इश्ट दो सुहिर्द एमे माराज कल गीतार ने गुरू के खाल से दीवी महिमा कीती है कहनदे गुरू का खाल सा मेरो हिर्दियों चाउन आए गुरू का खाल सा मेरा इश्ट प्यारा है सो एदना ही माराज कल गीतार जी सर्बलो नो कहनदे ने बीर जनादे मुखच राखके कि है सर्बलो पगवान है तुसी माता रूप वी हो, पिता रूप वी हो, सुहिर्द मित्र रूप वी हो, ते मंदू सुबंदी रूप वी हो तुम भगवत पालनं कृत्वा, हाँ तुसी मावात पालना कर दे हो, कृत्वा मैंने कर दे हो, पालनंग मैंने पालना कर दे हो हाँ तुसी निश्चे करके दाता पैदा करन वाले हू सारे संसार नू ते बेदाता बिदी पूरवक संसार दी कर्म रेखा नू बनाऊन वाले ते संसार दी रोजी रोटी दी तार नू आपने काराथ वेच रखन वाले ऐसे पगवान हो हाँ तिस पगवान दे ताई तिस सर्बलो पगवान दे चरना दे उपर मैं मत्था टीक दा हाँ महराज कल गी तार जी कहन दे ने तुसी ऐसे पगवान हो पञ्या तता दे रूप दे सु के ये वेच ये पज्या तता दे रूप वेच भी बैठे ही हो अग वेच भी तुम बैठाए पाणी चिवी तुम बैठाए अकाश वेच भी तुम बैठाए तरती वेच भी तुम है और देखो गुरु खाल साजी अग साड़ दी है ते पानी ठंडा करदा है अकाश व्यापक है हवादा गुन ओर है तरती सकत है ये पंजो तातजेडे ने अपने तर्मा करके एक दूजे तो ब्रोद ने अग तो पानी ब्रोद है पानी तो तरती ब्रोद है तो कि पानी तरती दा नाश कर दिन्दा है अकाश गुरु खाल साजी हर एक थांते है हवा हर एक थांते है ये पंजो तात आपस विच एक दूजे दे ब्रोदी ने पर वाई गुरु अकाल पुर्ख प्रमेशर इन अपन्या ततां विच एदा है जिदा माला दे मन के आँदे विच एक ताका हुदा याखु सत नाम शिरिवाए गुरु सु माराज कल की तार जी कहन दे तुसी ऐसे पगवान हो पंजा ततां दे रूप दे विच शुबाए मान हो तो इतत जाग पोख का है हाँ तो तुसी इतत कई इस तरीके नाल जाग पोख का कई जाग तनु पाल दे पए पंजा ततां विच बैठे हो जे अग दी लोड है ते अग विच तुसी बैठे हो अपने प्यारयानू अग दिन दे हो सियाल विचे सियाल विच सारयानू अग दी लोड हो दी है पानी चाहिदा ये ठंडा गर्मिया विच पानी विच आप जी बैठे हो सारे संसार नो ठंडा पाणी दें दें पएएँ कल ले पाणी दी गाल करिए गर्मियां दे वेचे बार तब शवर्त दी है ते तरती दे वेचे ठंडा पाणी निकल दा है ते स्याल दे वेचे गुरू खालसा जी बार ठंड उन्दी आया है ते तर्ती दे विच्छ तत्ता पानी निकलता है ये विखो रबदा बरता रहा है पानी विच्छ बैठा है जितना दा पानी संसार्द्य लोगानू चाहिदा उदना दा ओदेई जांदा है इतत इस्तरा तो तुसें जगत नो पोख का कई पाल दे पहे है तो इतत दा अर्थ एदर भी उन्दा जी ते इतत इस्तरा मी अर्थ दिन्दा ये शबद इतत गुरु खाल साजी प्रत्या भी मन्या है ते इतत क्रिया विशेशन भी मन्या है शबदी सुन्दरतानों भी बदंदाए कई बार आ करकी तो इस तरीके नल तो ईतत कठाई शबद है अर्थ देले आई दे नल ग्याने सिंग इना चमा अर्थानों इस्तेमाल कर लें देने पर सांग बात तो ईतत पाल लेते बिसवं महराज कलगी तार जी कहन दे तुसी सारे जगत नू पाल दे हो बिसो मैने संसार नू पाल लेते मैने पाल दे हो तासमाई सिरी सर्ब लोह ए नमह हाँ इस लही तेस पगवान के लिए जो सारे जगत नू पाल दाए ते तेस पगवान देताई नमह नमशकार करदा तुम भगवत अखिल ब्राम अचाल मूरते सूँ माराज कल की तार जी कहन दे तुसी ऐसे पगवान हो सारे संसार दे वेच ब्राम व्यापको अचाल लो ते मूरते सूँ सारे संसार दियां मूरतियां दे सूँ वेच तुसी अचाल लो टिके वहे हो बरहम वियापको अखल किये सारे जहानदियां मूरतियां वेचे तो इतत जगद कारणन हाँ तुसी इस तरह जगद संसार दा कारण रूप वी हू इसली तुसी जगद कारण भी हू तो इतत सर्व पूत निवासनंग चैएव हाँ जो अतेव निश्चे करके तो इतत उसे सारे ततना वेच सारे जीमा वेच निवासनंग आसनaboutकार देःओ ता समय श्री सर्भ लुभ ए नम हाँ हाँ इसलिए तेस पुगवान के लिए श्री सर्बलो पगवान देताईं मैं नमा नमशकार करदाईं तुम भगवत सहंसरानन सहंसर लोचनंग चैव हाँ तुसे ऐसे पगवान हो तुआटे हजाराईं चेरे नेते हजाराईं देतरने एव निश्चे करके हाँ तुसे ऐसे पगवान हो एव निश्चे करके सहंसर हजाराईं सीर सा मैंने सिर ने तुहाटे हाँ आप जी दे हजाराईं हाथ ने ते हजाराईं पैराँ देखू वेच आप जी बैठे हो तुकि संसार दे जिनने में हाथ पैर ने सारे वाय गुरु दे ने सारे हथा पैराँ दे विच वाय गुरु दी कला भरत दी पही है हां तास तेस मैं देता है जो शिरुमनी पगवान देता है यह मैंने देता है नमा नम शिकार करता है तुम भगवत निंदरा शुदा पिपास आये सू महाराज कलगीतार जी कहन दे तुसी ऐसे पगवानो निंदरा वेच्वीयो शुदा पुख वेच्वीयो ते पिपास आये पिवास वेच्वीयो सू मैने वेचे ते पिपासा आय मैने पिपासा ते वेच्वी वाय गुरू अकाल पुर्ख परमीश्री वर्तदा प्याए पुख वेच्वी वाय गुरू अकाल पुर्ख ही ए निंद्रा दे वेच्वी वाय गुरू अकाल पुर्ख परमीश्री वर्तदा प्याए क्योंकि पोखते ते प्राना दे तर्मने गुरु खाल साजी पोखते ते दे नाल प्रान मर दे दे ते दुखते सुख मन दे तर्मने इसे तरह जाकना ते साउना ए गुरु खाल साजी तान दे तर्मने सुपन अवस्ता वेच मन जागदा है सखोपती वेच मानमी मर जान्दा आए अग्यानता वेच लेव जान्दा आए सो ए जो सरीरां दे तर्मने इना तर्मा वेच भी वाय गुरु अकाल पुर्ख प्रमेशिर तुई बरतदा प्याए हां तुसे ही ये संसार देताई मारन वाले हो संसार दा संगार करन वाले हो हां तुसे ही प्रलय दे काल वेच सारे संसार नो खिचना कर दे जिदो प्रलय दे समें सारा संसार अकरखे मैने खिचया जान दा ए ओ खिचन दे वेच भी सू मैने वेच तो अडाई वरतारा वर्त दाए तो अडी प्रत्यक जोत वर्त दी है हां जेस प्रगवान दा वर्तारा सारी जगा दी वर्त दाप्या है तेस प्रगवान के लिए श्री सर्बलो प्रगवान दी चरना दी मैं मत्धा ठीक दा हां तुम भगवत पांच पूत आत्मा स्रिजनां कृत्वा हां तुसी पन्या ततानों ते पन्या ततान दी सतो गुणत आत्मा माननों सरिजनां कृत्वा सरिजना कीता है आतमादार्थ मान है उतदार्थ तत है तुसी ऐसे पगवानो पञ्या ततानों ते पञ्या ततानों ते सतो गुणतों माननों सरिजना कीता है हाँ तुसी इस तरीके नाल जीवदी उतपती करना कीती है हाँ एव निष्टे करके तुसी संसार्दियां बमारियानों हरने के लिए आउस दी दवाई रूप भी हो दवाण्या विच्वी तवाड़ी कला भर्तदी पई है हाँ जेस पगवान दा बरतारा सारे बनने भर्तदा प्या है इस स्रोमनी पगवान के लिए आउसे पगवान हो जो पगवत जनान देताई पगत पगती ते गात मुँगती दाते देन वेच समुकती देन वेच वेच भी हो सु वेचे मुगती देन वेचवी हो तुसी पगत जनानों पगती दे मुगती देन दे वेचवी वर्त दे पहे हो जे कोई पगतां देताई गुरू रूप जा सादू रूप पगतां देताई मुगती दे पगती देन दा है उना सादू रूपां दे वेचवी ते गुरू चुईत वाड़ा ही वरतारा वरतदा है तुम एव मात पिता चैव एव निश्चे करके तुसी माधा रीप भी हो तुसी पिता रूप भी हो तुम एव साथ गुर मुगत करता हाँ तुमा तुसी एव निश्चे करके सथ गुरू गुरू नान करूप भी हो जिना ने संसार नो मुगत करना कीता है, मुगती दाण देना कीता है, या मुगती करन वाले तुसी सद्गुरु गुरु नान के सुरूपवियो एव निश्य करके हां तेस सर्बलो पगवान दे दाई, नमह मत्था ठीक दाहा मैं हां तुसी पगवान हो, पराणान दी मालक हो, ते गो बेदान दे द्वारा बिंदं जाने जान दे हो हां तुआडे गर्ब पेट वेच बेदने जागत दे बल्लबा प्यारे हो हां तुसी आत्मा मान वेच रामं रमे वेव, आत्मा वेच तुआडी जोत जागती पही है हां तुसी ऐसे पगवान हो, महा रनकारी जो बड़े जंगानों करन वाले हो के अजित सूर संगरामं जुद दे मदान वेच अजित सूर में कहलाउन वाले हो हां सारे दंतां देताई एव निश्चे करके तुम तुसी हता मारन वाले हो हां तुसी ही संसार दी प्रलय करन वाले हो ते तुसी ही जुद करन वाले हो या प्रलय समर पाठ कठाई है ते तुसी ही प्रलय दे वेच जंग करन वाले हो बीरिजनाद अतजोर की कहनदाए कहनदा है सर्व लोप दो हान जुद बड़े वेखेंडे थलते उन्दे वेखेंडे पर जाल वेच उदेनी वेखे तुसी सारे संसार दे उपर जाल ही जल करदता है तो प्रलय जाल वेच आप ची जंग करदे पहे हू इसलिए बीरजनाद कहनदा है सर्बलो पगवान तुसी प्रला समर करता मैंने करन वाले हो यहा बीरजनाद कहनदा तेसर पगवान दी खुशी के लिए तेसर पगवान दे ताइं मैं नमह मतथा टीक दाहूँ इस तरह आर्थ करना है तेस पगवान दास मैंने तेस पगवान दी खुशी मई मैंने के लिए तेस स्री सुरुमनी सर्बलो पगवान ए मैंने देता है नमह मैंने मत्था ठीकता है कि सारे सलोकदार्थ इतने करना है जिनने सलोक आए ने इस परकार अर्थ करने हान तुम भगवत आजान बाहो चत्र पुजंग महराज कल गी तार जी कहन दे तुसी ऐसे पगवान हो आजान बाहो गोटेयां तक तो अडिगा लमियां बाहाने ते चत्र पुजंग ते कई वार आप जी दियां चार बामा मिने विशनु सुरूप दे बेचे क्योंकि गुरु खाल साजी विशनु ते मा विशनु दी आड़ हसती है एक विशन पुरी जी विशनु रेंदा एक सेख साई है तो गोटेयां तक तो अडिगा लमियां बाहान ते चार बाहाने तो अडिगा विशनु रूप ओने करके विश्णों ने मां विश्णों दी बंदगी कीती जिदो मां विश्णों जी खोश होए ते कहा लगे की मांगदाई जनम साखियां दे विच कता होंदी यह भी विश्णों ने किया मेरी पूजा तेरे तो लोवे तो कहा लगे मा विष्णु जी तेरी पूजा मेरे तो लोवेगे तेनो मेरे वाँ गी पूजा जावीगा तु विष्णु ते मैं मा विष्णु कई जनम साखियां वेच ए परसंग है पुराना वेच भी अवदा है सो गुरु खालसा जी केंदे तुसी ऐसे पगवानो विष्णु रूप तो आड़ियां चार भामा ते गोड़ियां ताक लमियां बाहाने हाँ तो आड़े राजिव कईये कबल वरगे कोमल लोचना कईये नेतरहान तुमेव सुकलांबर तरंग विष्णंग हाँ विष्णंग ननेनु अंकडविया ग्यान चंदा संग दी भीड वेच उसी विष्णु रूप देवेच चांदी रंगे कपडे तरेवे सुकल अंबर तरंग अंबर मेने कपडे, चांदी रंगे कपडे तारन की ते हान हाँ जेस पगवान पियां लमियां गोड़ें तक माहाने तेस पगवान दी खुशी के लिए तेस शिरोमनी सर्बलो पगवान देताई मैं नमह मत्था टेक दा तुम बागवात शीर निद वासी तुम बागवान हो कशीर निद दुद दे समंदर दे वेच वासी वास दे मा मिशन रूप हो करके तुम बागवात शीर नाग दी सिज्जा दे उपर कुछना ने लिखिया भी शीर शीर नाग दी सिज्जा दे कईके लिए बासकी नाग दी सिज्जा उपरने महारह सहभ जी ने दोनों हमात लिख दिते ने है तो सापी पामे वो बासकी कहलो ते पामे शेश नाग कहलो हाँ तुसे ही मां काल क्राल प्यानक स्रू पतार देो मां काल प्यानक वेचवी तो अड़ी ही चेतन सत्ता वर्त दी पई है जिड़ा ऐसा पगवान है तेस पगवान दी खुशी के लिए ते शिरोमनी सर्बलो पगवान दी चरना दी मैं मत्था ठीक दा हाँ तुम भगवत निरवैर निराकार हाँ आप जीदा अकार कोई नी आप जीदा वेर कोई नी, वेर ओधे नाल करीदा है जीद तो डार होवे की है मेरे किते बराबर दा ना बन जाए ते बराबर दा बन कारके मिनों किते ठबी नाला आद वे अप जा बीदा मावरा आए ते उन ठबी लाती between कोई नी जीड़ा अकार ही नी जी ओदे बराबर किसे ने की होना हैं, इसलिए उदा किसे नाल कोई वेर नहीं, इसलिए माराज कल गीतार जी बीरजनाद दे मुख वेच रखके कहन दे, तुसी ऐसे पगवान हो, जो निराकार दे निर्वेर हो, तुम एव परम हंसे सु, हां तुम तुसी एव निश्चे करके परम हंस महातमा दे सु वेच वर्त दे पहे हो, एक परम हंस महातमा हों दे ने, हंस दा सबाव है, उन प्रमेशर वल्लों, खुदरत वल्लों ए वड़े आई, गोन है उदे कोल, ओधी चोंज विच खटियाई ओ दोध विच चोंज पावेत दोध दियां बोटियां आड़ो जान दियांने, पाणी आड़ो जान दा है, बोटियां शागलेंदा है, ऐसे महातमा हं दे ने, जिनना दे मान वेचे मान रूपी चोंज वेचे ववेक रूपी खटियाई हं दी है, ओ ग्यान जां ववेक संसार देविच्व ब्रह्मनु अड़ कर लें देने सत्य स्रूपनु असत्य संसार नु चुठा समझ के ताज देने इसलई उन्हा मांपुर्खानु परमांस कन देने सुजड़े परमांसमा पुर्खने एव निश्चे करके सुना दे विच्वी आप जिदा बरतारा बरतदा प्या है तुम एव पार भ्राम परमेश्वर करता है हाँ तुम तुसी एव निश्चे करके पार पारा बार तु रहत भ्रम सुरूपो ते परम ईश्वर हो बड़े ईश्वर हो से संसार देताईं पैदा करनवाले हूँ हाँ तेस पगवान दी खुशी के लिए तेस पगवान दे चरना देताईं में मथट एक दाहा हाँ महराज कलगीतार जी कहन दे तुसी ऐसे पगवान हो संसार दे उपर जेड़े पुन सरूपने उना वेचुवीत वाड़ा बरतारा बरत दाई हाँ जेड़े पापी पुर्खने पापी पुर्खांदे पापानु में खंड़नं के ये नाश कृत्वा मैंने कर दे हो हाँ तुसी एव निश्चे करके संसार तो तारन लई समराथ जहाज रूप हो या संसार तो तारन लई आप जी समराथ हो आप जी जहाज सरूप हो जेड़ा ऐसा पगवान है तेस पगवान दी खुशी के लिए तेस सर्भलो पगवान दी ताई में मथट एकदा हाँ हाँ तुसी ऐसे पगवान हो महसाय मैने बड़ियां महातमा दे सू बेच वर्त दे पएयो संसार दे उपर बड़ि महातमा हों दे दे महातमा नू पादिश्यद करिये ते महा आतमा आतमा मैने मान जिना दा मान बड़ा बड़ा होगे बड़ि दा पाव हैं जिना दा मान बड़ि सोच रखदा होगे उना नू महातमा कहन दे दे बड़ि सोच की है कि संसार दे उपर दोध परकार्दियां मान दियां विर्तियां एक संसारा कार एक ब्रह्मा कार ब्रह्माकार मंदी विर्ति हो है जो ब्रह्म नों विशे कर दी है ब्रह्म नों जानन लही तद पर रहन दी है संसाराकार विर्ति हो है मंदी जो संसार नों विशे कर दी है संसार दे विश्यावकारां विच फसी रहन दी है महात्मा जान ओ उन्देने जिन्नादी विर्ती ब्रह्मा कार होई उन्दी है जिन्नादी मांदी विर्ती ब्रह्मा कार हो करके ब्रह्म दे नाल जुड़ी उन्दी है उननु महात्मा कहन देने तो आप जी संसार दे उपर जड़े बड़े बड़े महात्मा जानने महासाई मैने वड़े जड़े महात्मा जनने सू वेच उनादे वेचवी तवाटी जोट तवाडा बरतारा वर्तदा प्याए महासाई यह पूरा करना है महासाई इस तरह उचारन करना है हाँ आप जी एव निश्य करके मदू ते कैट बदैंतनों सूतना खत्म करनवाले मारनवाले हो हाँ तुम तुसी एव निश्य करके अपने जनानों पगती रूपी पानी दे नाल अर्दन गिल्ले करनवाले हो ते रिखियां दे मालक हो ते रखीक एसंग ते इसंग मैने मालक रखीक मैने इंद्रियां पांज कर्म ते पांज गियान इना दसां इंद्रियां दे आप जी मालक हो आत्म सुरूप करके सरीर वेच शोब दे पहे हो हाँ जेस पगवान दा वरतारा इस तरह सारी थाई वरताप्या है तेस सर्बलो पगवान दी खुशी लेन वास दे शिरोमनी सर्बलो पगवान दी ताही मैं मत्था ठीक दा तुम भगवत पत्ता नां पावन क्रित्वा हाँ बीरजिनाद कहनदा सर्बलो पगवान दे अगे आत जोड़के सर्बलो पगवान तुसी पापियां दे ताहीं पावन करदे हो तुमे व पवित्र पावन हाँ तुसी पवित्र लोकां दे नालों मी पावन हो इनने पवितर इनने पवन हो पितवाटे समने पवितर था भी आपने आपनों ही नहीं समझ दी है हां तुसी सारे आंदे विच देव प्रकास रूप होके वास वसदेव ते भीगना देता ही हर देव हाँ कहन दे ऐपी ऐसा जो वाइगरु अकाल पुरुख है न तास कहिए तेस सर्बलो अकाल पुरुख जी दी ए खुशी मही मैंने लैन वास दी ते शिरी शिरोमनी सर्बलो पगवान देता ही नमह मैंने मत्था टेक दा हाँ हाँ जेडा पगवान खुशियां दे ताई करता ही खुशियां दे खेडे बक्षिदा ही हाँ जेस पगवान दा सरूप महा मोहनी है जा जो पगवान महा मोहनी रूप दे जुकत है न मैंने जुकत वहे गुरू अकाल पुर्ख प्रमेशिर दा रूप बहुता मोन वाला है ए नहीं है कदे मोलिया कदे ना मोलिया सदा ही वहे गुरू अकाल पुर्ख प्रमेशिर दे गोना ओदे सुरूप नो वेके मुखो निगल दी है वा गुरु नानक सहीब जी ने किया वा गुरु क्योंकि गुरु खाल साजी प्रमेशिर पर्गट करदा ये फिर पालदा ये फिर हरदा ये मारा ये ते त्रै गोनी वेखिये ते मुँँ वा निकलदा ये बाने विचे लिखियाए बाहु बाहु तिसनु अखिये जे सब मैं रहा समाईये तो बेकीदा उने सारी चाहे विचे जिदा मन के हानदे विचे ताहगा एक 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 है दा सारे सारवे चो समायाए ता मोई निकल दाए बाओ वह ग्रु दे शिरूप नुवेख करके मौया जानदा अवान बहुता मौया जानदा है महा मोwon नी भूता मोन वाला वह ग्रु अकाल पुरुप दा सिरूप है इसलिए महाराज ने लिखिया आए कि आप दा जड़ा सुरूप है ना ओ महा मोनी दे जुक्त सैत है हाँ आप जी दी मदन कामवर की मूरती है ते मुकंद मैने मुक्ती नू देन वाले मुक्त मंदा कदू अंदाए जिदों संसार्दे नालू उदा मो कट्या जाए मुकंद दा अर्थ करना मो कंद मो मैने मो ते कंद मैने कट देओ संसार्दे नालू मो कटके ते प्रमेशिर दे चरना विच प्यार जोड के बंदेनू मुक्त कर देओ इदा ए मुकांददा अर्थ संपरदामा विच ग्यानी सिंग मा बुर्ख पड़ाँ देदे ते हरियं हरे परे करनवाले हु आप जी तास मैं सिरी सर्बलोह ए नम्हा ना तेस सर्बलोह पगवान की खुशी लेने के लिए तेस सिरी सर्बलोह पगवान की ताही मैं नम्हानमन करता हूँ तुम भगवत बैराट रूप बिसव मूरतं चैव हाँ चो मैंने अतेत उसी ऐसे पगवान हो कि आप जी बैराट सरूप हो बैराट सरूप क्यों हो को कि सारा संसार तो अड़ी ही मूरती है विश्व मूरत ये सारा संसार विख्या जावे थे तो अड़ी एक मूरती है नाना प्रकार दे जीव मिल करके तो अड़ा सरगन सरूप बन दाई इसलिए तुसी बैराड सरूप हो एव निश्चे करके हाँ तुसी बैरग दे खपड़ेंअ नृ पहनen वाले हो हाँ तिस सरूप बन दे जागने के लिए तिस सर्जलो पघ्वान को मैं नमन करता हूँ माराज कल की तार जी कहन दे जा भगवत जिड़ा पगवान परमताम मैने वड़ा ताम साच कांट बैकुंठ ताम उदे वेच नवासनं के ये वासा करदा एव निश्चे करके जानो तुम एव महा परा परमात मानं हाँ तुम तुसी एव निश्चे करके महा परा महा मैने बहुत ते परा मैने दूर बड़े दूर हो पगत ते गुरु खाल साजी रबनु अपने निड़े जान देने ते संसारी लोकां दी नजर तो वाई गुरु अकाल पुर्ख परमेश्र नजर बड़ा दूर है और निड़े ओके भी दूर है संसारी लोकां दे कापु वे चिव वाई गुरु अकाल पुर्ख प्रमेश्र नहीं जे होगा ओ परे तो परे है मान बोद चेत हंकार तो परे है इंदरियां दी पहुच तो परे है ओ मां परे है तो एस लए कहन देने परा लिखिया है ते परमात मानंग ते आप जी परमातमा सुरूप परमातमा हो सारे संसार दिया आतमा नु जोत तो आड़े तो ही मिल दी पही है इसलिए आप जी परमातमा हो हां महा परा दा अर्थे भी करना परा मैंने पुरातन महा मैंने बहुत बड़े परातन सनातन हो आप जी इन परातनों किसे ने आप जी दा आद नी पाया इसलिए तो आनो अनादी भी कहन देने हां तुसी एव निष्टे करके परमानांद सरूपो ते पुरिश उतमं उत्मं पुरिश हो ते पूरे हो अदूरे नहीं क्योंकि सारा संसार आपने रचिया किसे को लो ना दे उदारे पैसे मंगे ते ना उदारे तात मंगे ते ना उदारे कोई अवजार हत्यारी मंगे ने सब को जित्वाटे को ली है जे में मकडी अपने मुँदे विच्चो थुक काटके आपी जाला भुण देंदी है न इदा ही तुसी अपने विच्चो माया काटके आपी संसार दी रचिना कीती है तासमई शिरी सर्बलो ए नमहा तेस पगवान दी खुशी लिए तेस सर्बलो शिरोमनी पगवान दी ताई में मत्था ठीक न हाँ हाँ तुसी सनातनं पुरातन तो पुरातन हो ते नित्यस रूप हो सदा ही रंदे हो ऐसे पगवान हो तुमेव परदान च एव निश्चे करके च अते आप जी परदान हो संसार दे विच तो आड़े बरबर कोई नहीं है आप जी परदान हो ते परदान सारा संसार गुरु खाल साजी कुछ ना कुछ रोटी रोटी खंदाए ते फिर जी दाए दान आदक खंदेने अनाज चौल आदक आप जी धान आदक मास धान इससे तरह कहा इना सार यहां चीज़ां तो पर मैंने परे हो हाँ तो अनु बेद दे शाहित्र भी गाइंती मैंने गौँदे पहे हन हाँ तेस सर्बलो पगवान दी खुशी के लिए मैं सर्बलो पगवान दी ताही नमन करदाँ हाँ हाँ हे पगवान तो मुगत रूपी वैकुंठ कारवेच वी अप वर्गदार से मुगत ते वैकुंठ दार से वैकुंठ आल लए मैंने कार मुगती रूप कारवेच वी मुगती रूप वैकुंठ कारवेच वी तो वराज़िदा पहाँ है गुरु खाल साजी दो तरीके दे वर्ग ने लोगां लई जिना ने पुन कीते ने उना लई सुवर्ग वर्ग है सुवर्ग सुवर्गदार सुन्दा ये सरेष्ट वर्ग सरेष्ट कार जिना ने पाप कीते ने उना लई कुवर्ग है खुटा वर्ग है उन्हों केंदे है नर्ग जिना ने पाप पुन तो उपर उठ जाना कीता है उन्हों केंदे ने अप वर्ग दोना वर्गां तो अप रहत ओ केड़ाई साच खुंड ता हाम बैकुंठ दा आर्थ समझना है सुवर्ग अल्ले दार्त समझना हैं जड़े मात लोक दे कारण है साच घांट बेच वी हैं, स्वरकां बेच वी हैं ते नर्क अपने को ला लेना हैं बेच क्योंकि जिते एक पहलु आगया है हो थे दुझे पहलु ने अपर या जाना है दुदे भई कुंठ आगया है उतम नर्का पे अंगीकार होनगी अप वर्ग साचगांड वैचल है भई कुंठ स्वर्का वैचल है दुदõ नर्का वैचल है आल्लाए मात लोक दे जो करने उना वैचल है पावसार यां थामाते तुसी समाए वैए ऐसे पगवान हो अल्ला ए यह यह पूरा कर लेना है हाँ तुसी ऐसे पगवान हो तर्म अर्थ काम आद खनू दाय कह देन वाले हो आप जी सुरतार कल्प ब्रेच वेच भी हो जो सार यांदियां काम नावानू पूर्यां करता है कि सुरते नो ए गुरु खाल साजी काम ते न गवु है कि देवतियां दी गवु है जो सारे पदार्था नो दिन दी है इन दुना कामना नो पूर्यां करन वाले यांदि खूँ वेच तु वराजदा प्याएं एव निश्चे करके तासमाई सिरी सर्बलोह ए नमहा सर्बलोह पगवान की खुशी के लिए मैं सर्बलोह पगवान दे चारणा देताई मथा टेक दाहा ठोम भगवत स्वरूप सर्न्यां सार जग्दा धार यां तुसी ऐसे पगवान हो सार की ये स्रेष्ट ते सरंया की ये सर्न देन वाले हो सरन्या रारेते टिपी है तुसी ऐसे पगवान हो आप जी दा स्रेष्ट सुरूप है कि सरन्या सर न देन दे जोग हो ते जगद अधार जगद दे आसरे हो तुमेव सर्ब ब्याप कहा तुमेव निश्चे करके सारे आंदे विच ब्याप कहू आप जी तुमेव पद्र करता मंगलंग चाईव हाँ तुसे ही पद्र के ये पद्रे कमानों भी करता मैंने कर देओ तुमेव निश्चे करके मंगलंग खुशियानों भी कर देओ दोना पहलों विच आप जी वर्त दे पहेओ पद्रदार्थ कलियान भी कर देने एब निश्य करके तुसी कलियान मी कर देओ ते खुशियां मी कर देओ क्योंकि एक एक पाद दे दो दो अर्थ ने जिमें खालदा अर्थ मूर्ख भी हुंदा है ते खालदा अर्थ निश्चा भी हुंदा है संस्क्रित वेचे खालदा अर्थ निश्चा भी है जिमें पाठ पराणियां बीड़ा वेचे दुन नो तरह होदा है अखिल जोगे दे अख्ल जोगे दुन ना तरीके आनल पाठ होदा है पाही मनी सिंग जी ने जो आद दसम्दी कठी बीड़ लिखी है उदे वेच अख्ल जोगे खके नो सियारी नाल लिखिया है सारे आनो तुन जोग बनाऊन वाला है अख्ल जोगे इभी पाठ कुरू खाल साजी बाबा दीम सिंग जी लिखती बिड़ वेचे उदा है अव मैने नहीं ते ख्ल मैने परुसा जकीन जिना देता है परुसा जकीन नहीं जोग बनादना है जड़ा तरे दर्वार वेची आजवे पाँए ते परुसा होगे ना होगे पर जड़ा दर्वार वेची आगया जोग करदना है एदा मैं गुरू खाल साजी अर्थ करलेदे इने सो एतना पदरदार से कलियान भी है ते पदरदार से बुरा भी है आप जी कलियान नू कर देओ ते जो मैंने अदे एव निश्जे करके खुशियान नू कर देओ हाँ तेस शिरोमनी पगवान दे खुशी ली है तेस सर्बलो पगवान दे ताई मैं नमन करदा हूं नमशकार करदा हूं इत्थों ताई एक सो पजा सलुकां ताक बड़ी किरपा करके माराज ने कथा करवाई है ते ए जो दो सो साथ ए बड़ा जड़ा दीरग कवच है ते ओदे सलुक ने अगे लगू कवच आएगा वो पंच सलुकी है ते फिर गुरु खालसा जी अगे समावती हो जाएगी सो मारा सैव जी किरपा करदेने ते बड़ी शर्दा पावनादी नाल इस सर्वन करगे कलगी तारने बीरजनादी मुखरेच रखके इस सारा सर्वलोदा कवच उचारिया है प्राणी गुरु के सेखिदा नेम करदे रहे ते सर्वलोदी है खुश्या लें दे रहे तुम पगवत स्वरूप सरन्या सार जगदाधार तुमेव सर्व बयाप कह तुमेव पद्दर करता मंगलंचैव तासमई सिरी सर्वलो ए नमहा वाहि गुरुजी का खालसा वाहि गुरुजी की फदे